तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अंकुर तिवारी है और आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं current time classes प्रयागराज। आज हम लोग अपनी इस क्रॉनिकल मैगजीन में वन लाइनर का दूसरा भाग पढ़ेंगे, जिसमें पहला चैप्टर है आर्थिकी। तो कल हम लोगों ने राज्य और राष्ट्रीय खबरों को देखा था, आज आर्थिकी और अंतर्राष्ट्रीय खबरों को देखेंगे। तो जिसमें हमारी पहली न्यूज़ है कि 24 मई को आरबीआई ने निष्पक्ष व्यवहार संहिता से संबंधित कुछ प्रावधानों का अनुपालन नहीं करने के लिए किस कंपनी पर 3.1 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया है? तो इस कंपनी का नाम है हीरो फिनकॉर्प। आगे बढ़ें दोस्तों, तो हमारी अगली न्यूज़ है कि हाल ही में बीमा नियामक विकास प्राधिकरण, जिसे आईआरडीएआई कहा जाता है, ने एचडीएफसी लाइफ के अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? तो इनका नाम है के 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 की मिस्त्री। आगे है कि हाल ही में इंडिया रेटिंग एंड रिसर्च ने वित्त वर्ष 2024-25 के लिए देश की जीडीपी वृद्धि का अनुमान 6.5 प्रतिशत से बढ़ा करके कितना कर दिया गया है? तो 7.1 प्रतिशत कर दिया गया है। किसके द्वारा? इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के द्वारा। पहले कितना था? तो साढ़े छः प्रतिशत, अब 7.1 प्रतिशत। बात करें आगे हमारी न्यूज है तो आरबीआई ने एचडीएफसी बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में किसकी पुनः नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? तो इनका नाम है अतनु चक्रवर्ती। आगे बढ़ें तो आर्थिक सहयोग विकास संगठन, संस्था का नाम याद रखिएगा, ने 2 मई को जारी अपने नवीनतम इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट में 2024-25 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की आर्थिक विकास दर का अनुमान कितना लगाया है? तो 7.6 प्रतिशत इन्होंने अनुमान लगाया है। अब बारी है अंतर्राष्ट्रीय खबरों की। अंतर्राष्ट्रीय खबरों में हमारी पहली न्यूज आती है कि तेईस मई को तेईस मई को फ्रांस में आयोजित सतहत्तरवें कांस फिल्म महोत्सव, नाम याद रखिएगा, कांस फिल्म महोत्सव में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ लघु फिल्म के लिए कांस ल सिनेफ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इस फिल्म का नाम था sunflower were the first ones to know. ठीक है, आगे है कि 20 से 21 मई के मध्य शंघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो दोस्तों कहाँ आयोजित की गई? तो कजाकिस्तान के अस्ताना में। आगे बढ़ें तो हमारी अगली न्यूज है कि 20 मई को किसने ताइवान के रूप में शपथ ग्रहण किया है? तो इनका नाम है विलियम लाई चिंगते। एक शब्द से आप पकड़ सकते हैं लाई, क्योंकि ये चाइना है तो लाई जैसे जो, जो लाई हम लोग खाते हैं उसी के आकार का जो है ताइवान लटका हुआ है चीन के नीचे। तो यहाँ के राष्ट्रपति के रूप में शपथ किसने लिया है? तो विलियम लाई चिंगते ने। सूफी संत लालन शाह, नाम याद रखिएगा, कि ढाई सौवीं जयंती के उपलक्ष्य में तीन दिवसीय इंडो बांग्ला संगीत समारोह का आयोजन कहाँ किया गया? तो बांग्लादेश में ही किया गया। बांग्लादेश के शेरपुर में इसका आयोजन किया गया।
आगे बढ़ें तो ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी की हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो जाने के बाद कार्यवाहक राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है मोहम्मद मोखबर। नाम याद रखिएगा, इब्राहिम रईसी की जगह पर मोहम्मद मोखबर आए हैं। 19 मई को ब्लू ओरिजिन के एन एस ट्वेंटी फाइव अंतरिक्ष यान के प्रक्षेपण के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका के पहले अश्वेत अंतरिक्ष यात्री कौन बन गए हैं? तो इनका नाम है एड ड्वाइट। एड ड्वाइट। अगली न्यूज है हमारी कि 18 मई 2024 को किसने बेलारूस की एरिना सबालेंका को, नाम याद रखिएगा, एरिना सबालेंका को फाइनल में 6-2 6-3 से हराकर अपना तीसरा इटालियन ओपन का खिताब जीता है। ये पोलैंड की हैं, इनका नाम है ईगा स्वेटेक। आगे है 17 मई 2024 को क्रोएशियाई संसद ने किसके नेतृत्व वाली European Croatian Democratic Union party के प्रभुत्व वाली सरकार को मंजूरी दे दी है? तो प्रधानमंत्री आंद्रेज प्लेंकोविक नाम है इनका। दोस्तों क्रोएशिया कहाँ है? तो जो मैं विस्तार से क्लास लेता हूँ उसमें मैंने आपको पूरा बताया है कि क्रोएशिया कहाँ कहाँ पर है। आगे बढ़ें तो अगली न्यूज़ है कि 16 से 17 मई के मध्य भारत और मंगोलिया, ध्यान दीजिएगा, भारत और मंगोलिया के रक्षा मंत्रालयों के बीच संयुक्त कार्य समूह की बारहवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो मंगोलिया की ही राजधानी उलान बटोर में। आगे बढ़ें तो 15 मई को किस देश ने पर्यावरण संरक्षण और स्थिरता प्रयासों में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले व्यक्तियों के लिए 10 वर्षीय ब्लू रेजिडेंसी वीजा का अनावरण किया है? तो इस देश का नाम है संयुक्त अरब अमीरात। आगे बढ़ें तो 15 मई 2024 को जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा हस्ताक्षरित एक अनुबंध के तहत दोनों देश कब तक हाइपरसोनिक मिसाइलों को मार गिराने के लिए इंटरसेप्टर विकसित करने की योजना बना रहे हैं? तो 2030 तक ऐसी योजना ये दो देश जापान और यूएसए मिलकर के बना रहे हैं। तो दोस्तों हमारी अगली न्यूज़ है कि 15 मई को किसने सिंगापुर के चौथे प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो इनका नाम है लॉरेंस वोंग। 15 मई को किसने सिंगापुर, ध्यान दीजिएगा, सिंगापुर के चौथे प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग। आगे बढ़ें तो 14 मई को किस नोबेल पुरस्कार विजेता एवं कनाडाई लेखिका का बानवे वर्ष की आयु में ओंटारियो में निधन हो गया? तो इनका नाम है Alice Munro. Tata consultancy services ने, टीसीएस ने कहाँ पर global artificial intelligence centre of excellence बनाने की घोषणा की है? तो फ्रांस की राजधानी पेरिस में। आगे बढ़ें तो हाल ही में नासा के शोधकर्ताओं ने एक गर्म चट्टानी बाह्यग्रह 55 कैनेक्री ई के पास वायुमंडलीय गैसों का पता लगाया है। यह यह बाह्यग्रह हमारी पृथ्वी से कितनी दूरी पर स्थित है? तो लगभग इकतालीस प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। हाल ही में रूस ने अंटार्कटिका के ब्रिटिश क्षेत्र में तेल और गैस के जिस विशाल भंडार की खोज की है उसमें कितना तेल भंडार होने का अनुमान है? तो 511 बिलियन बैरल तेल है यहाँ पर रूस ने खोजा है, ध्यान दीजिएगा। अगली न्यूज है कि हाल ही में किस संगठनों ने किस संगठन ने चंद्रमा पर पहला रेलवे स्टेशन बनाने की योजना की घोषणा की है? तो नासा ने किया है। चौदह से पंद्रह मई के मध्य अफ्रीका पर अफ्रीका पर भारत अमेरिका वार्ता का दूसरा दौर कहाँ पर आयोजित किया गया? तो वाशिंगटन डीसी में। आगे अगले आगे न्यूज है हमारी कि तेरह मई को इंडोनेशिया के माउंट इबू, ध्यान दीजिएगा माउंट आबू इंडिया में है, माउंट इबू इंडोनेशिया में है। माउंट ईबू ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ, यह इंडोनेशिया के किस द्वीप पर है? तो एक द्वीप नया चर्चा में है, ये एग्जाम में जरूर कहीं ना कहीं पूछा जाएगा, इसी तरह के द्वीप पूछे जाते हैं। इसका नाम है हलमाहेरा, हलमाहेरा द्वीप। अगली न्यूज है कि तेरह से पंद्रह मई के मध्य विश्व हाइड्रोजन सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो नीदरलैंड के रॉटरडम में इसका आयोजन किया गया। अगला तेरह मई को 2024 फ्रांस भारत फ्रांस संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति का सातवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो मेघालय के उमरोई में। आगे बढ़े तो अगली न्यूज है कि तेरह मई को चाबहार के शाहिद बेहस्ती टर्मिनल के संचालन को सक्षम करने के लिए एक दीर्घकालीन समझौते पर किन संगठनों द्वारा हस्ताक्षर किए गए? तो इंडियन पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड और ईरान के पोर्ट्स एंड मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। भारतीय मूल के सांसद मुरली पिल्लई को सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग, यहाँ अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि लॉरेंस वांग वहाँ के नए प्रधानमंत्री बने हैं, तो यहाँ के प्रधानमंत्री लॉरेंस वांग के नई कैबिनेट के में जो है किस पद पर नियुक्त किए गए हैं? तो कानून और परिवहन राज्य मंत्री बनाए गए हैं। अगली न्यूज है कि 12 मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है, तो इसकी थीम क्या थी? तो हमारी नर्सें हमारा भविष्य, देखभाल की आर्थिक शक्ति। अगली न्यूज है कि सात से नौ मई के मध्य आसियान भारत वस्तु व्यापार समझौता की समीक्षा के लिए चौथी संयुक्त समिति का बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो मलेशिया के पुत्रजया में। ध्यान, ये नाम याद रखिएगा, ऑप्शन में पुत्रजया सबसे लास्ट में देगा, तो पुत्रजया याद रखिएगा। अगली न्यूज है कि नेपाल में कौन सा पर्वतारोही है जिसने हाल ही में तीसवीं बार विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर अपना खुद का ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है? तो इनका नाम है कामी रीता शेरपा। हाल ही में जारी एक आधिकारिक अधिसूचना के अनुसार केंद्र सरकार ने किस देश को चौदह हजार टन गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात की मंजूरी दी है? तो इसका नाम है मॉरिशस, मॉरिशस को। आगे बढ़ें तो हाल ही में किसने महिलाओं के खिलाफ हिंसा, महिलाओं के खिलाफ हिंसा से निपटने के लिए अपना पहला कानून पारित किया है? तो यूरोपीय संघ ने पारित किया है। छः से दस मई के मध्य वनों पर संयुक्त राष्ट्र फोरम के उन्नीसवें सत्र का आयोजन कहाँ किया गया? तो न्यूयॉर्क में स्थित संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय में इसका आयोजन किया गया। कह रहा है कि दस मई को रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने किसे पुनः प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया है? तो मिखाइल मिशुस्टिन, मिखाइल मिशुस्टिन यहाँ के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन हैं। हाल ही में कौन स्कॉटलैंड के सातवें प्रथम मंत्री बनाए गए हैं? तो जॉन सॉयली। स्कॉटलैंड का प्रथम मंत्री ही वहाँ का प्रधानमंत्री होता है। विश्व थैलेसीमिया दिवस प्रत्येक वर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है। अब आगे कह रहा है कि विश्व रेड क्रॉस 2024 की थीम क्या है? तो इसकी थीम थी कि मैं खुशी के साथ देता हूँ और जो खुशी मैं देता हूँ वह एक इनाम है। अगली न्यूज़ है कि सात मई 2024 को राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने मास्को के ग्रैंड क्रेमलिन पैलेस में आयोजित एक समारोह में कितने वर्ष के नए कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति पद की शपथ ली है? तो छः वर्ष, मतलब व्लादिमीर पुतिन छः वर्ष तक राष्ट्रपति रूस के अभी और रहेंगे। आगे बात करें तो भारत और भूटान के बीच पांचवें संयुक्त सीमा शुल्क समूह की बैठक छः से सात मई 2024 को कहाँ आयोजित की गई? तो लेह लद्दाख में। अगली है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 की थीम क्या थी? तो इसकी थीम थी a press for the planet, journalism in the face of the environmental crisis, इसकी थीम थी। अब आप जो है वीडियो को रोकिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंक क्या है। अगर आपको पता है तो बताइए, वरना स्किप करिए। अब आगे बढ़ें तो अंतर्राष्ट्रीय सूर्य दिवस की किस तिथि को मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय सूर्य तिथि तीन मई को मनाया जाता है। दो मई को बारहवीं भारत नीदरलैंड विदेश कार्यालय परामर्श बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो द हेग में, नीदरलैंड के द हेग में।
हाल ही में पुरातत्वविदों ने पूर्वोत्तर सर्बिया के किस नदी के समीप, जो नदी, जो झील, जो द्वीप चर्चा में होते हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं बार बार बताता हूँ कि जो करंट अफेयर में आपको नदी, द्वीप, जो है झील, ये सब मिले, टाइगर रिजर्व, उन लोगों को पक्का याद कीजिए। तो किस नदी के समीप सात हज़ार साल पुरानी एक प्रागैतिहासिक बस्ती की खोज की है? तो इस नदी का नाम है टॉमिस नदी। आगे पढ़ेंगे, हाल ही में श्रीलंका ने किस भारतीय कंपनी के साथ 20 वर्ष का बिजली समझौता किया है? तो कंपनी का नाम है अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड। आगे बढ़ें तो हाल ही में भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो ने किस किस विमान निर्माता कंपनी से A three five zero to nine zero zero range के, मतलब ए तीन सौ पचास से नौ सौ रेंज के तीस नवीनतम एयरक्राफ्ट खरीद के लिए ऑर्डर दिया है, जिसकी डिलीवरी 2027 तक होनी है। तो उस कंपनी का नाम है यूरोपीय विमान निर्माता एयरबस कंपनी। हाल ही में भारतीय नाइजीरिया संयुक्त व्यापार समिति का दूसरा सत्र कहाँ आयोजित किया गया? तो नाइजीरिया की ही राजधानी अबूजा में। आगे बढ़ें तो 3 मई 2024 को भारत मालदीव उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की चौथी बैठक कहाँ आयोजित की गई? नई दिल्ली में। तीन मई को चीन ने पहली बार चंद्रमा के सुदूर हिस्से से नमूने एकत्र करने और उन्हें वैज्ञानिक अध्ययन के लिए पृथ्वी पर लाने के लिए किस मिशन को लॉन्च किया है? तो चाइना ने लॉन्च किया है चोंग ई सिक्स मिशन, नाम याद रखिएगा। आगे बढ़ें तो अगली न्यूज है कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक गिरीश चंद्र मुर्मू ने किस देश के महालेखा परीक्षक के साथ ऑडिट से जुड़े पेशेवर के बीच क्षमता विकास और ज्ञान के आदान प्रदान के लिए मंच स्थापित करने को लेकर एक समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? तो नेपाल के साथ। वाणिज्य सचिव सुनील बर्थवाल के नेतृत्व में 26 से 27 अप्रैल को 11वीं भारत न्यूजीलैंड संयुक्त व्यापार समिति की जो है द्विपक्षीय बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो न्यूजीलैंड में आयोजित की गई। दोस्तों यहीं पर वीडियो समाप्त होता है। वीडियो अगर आपके लिए इंफॉर्मेटिव हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।